तो आए यूज करते हैं समझने के कोशिस करते हैं कि कौन सी करेटरिया कव इस्तेमाल की जाती है ठीक है तो सबसे पहला हमारा है इस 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 मतलब साइड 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 इसका फूल नाम का हो गया साइड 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 जब दो ट्रैंगल में तीनु साइड आपस में बराबर होंगे तब हम इस इस को यूज करेंगे जैसे मान लेते हैं फर्स्ट हमारा जो फिगर है ध्यान समझने मान लेते हैं कि ये वाला जो ट्रैंगल की साइड है इक्वल हो जाती है इस ट्रैंगल के साथ ठीक है फिर इस ट साथ equal हो जाए तो कहेंगे यह दोनों ट्रेंगल एक दूसरे के congruence हैं और congruence हैं तो कौन से क्रेटरिया से congruence हो रहे हैं तो इस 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 तीनों साइड एक दूसरे के आपस में बराबर हुए हैं तो हम कहेंगे कि इस इस से यह दोनों triangle congruence है ठीक है तो चलिए मैं समझता हूँ कि यह इस इस कभ यूज करेंगे जब तीनु side दो triangle में बराबर होंगे तब हम लोग यूज करेंगे नेक्स्ट हमारा जो criteria है वो है S A S मतलब आप इसे समझ सकते हैं side angle side अब यह देखें यह कभ इस्तंबाल करेंगे तो देखें suspect कर लेती हैं कि हमारे पस दो triangle है लग लग हमें triangle दिया हुआ है ठीक है माल नेते हैं कि ये जो side है इस side के साथ बरावर हो जाए एक्वल हो जाये ठीक है और ये जो side है इस side के साथ का हो जाये or दोनों side से बना हुआ angle का ओढ़ है यहां पर है तो उसी परकार इसमें भी दोनों side से बना हुआ angle का है यहां पर है अगर यह angle भी एक दूसरे के साथ ocol हो जाएगा तो हम लोगी उच्छ करेंगे कौन सा side angle side ठीक है याद रखना यह है कि दोनो side के बीच में यानि दोनो серьthree included angle होनी चाहे दूनो side से included angle होनी चाहें मान ले दिए अब देखे फिरल काश सकती है जैसे हम दे हमने यह दोनों साइट ले लिया और दोनों साइट के included लिया है यह ना लेकर कोई दूसरा एंगल लेंगे तो यह SAS यूज नहीं होगा गलत हो जाएगा ठीक है तो दोनों साइट के जो बीच का एंगल होगा वही एंगल दोनों ट्रेंगल में equal होना चाहिए तब जाकर हम लोग यूज करेंगे एस ए एस चले नेक्स्ट हमारा जो क्रेटेरिया है वो है एस ए अब एस इस से क्या समझ रहे हैं एस इस आप क्या समझते होंगे कि एंगल, साइड, एंगल अब ये एक क्रेटरिया का भी यूज करेंगे ध्यान से समझते हैं suppose that मान लेते हैं कि मेरे पास एक ट्रेंगल है दो ट्रेंगल है देखिए थोड़ा सा डिस्टेंस हो गया है खैर कोई बात नहीं हमारे पस दो ट्रेंगल मान लेते हैं यह जो साइड है इस साइड के साइड इकवल हो जाए ठीक है और यह मान लेते हैं यह जो साइड है इसके साइड इकवल हो जाए ठीक है ध्यान समझना यह है कि इसमें क्या है एस ए है यह कभी जोगा तो ध्यान समझना है मान लेते हैं एंगल है नो एंगल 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 सब्सक्राइब इसके साथ इकल हो जाए फिर यह साइड इसके साथ इकल हो जाए और फिर यह एंगल इसके साथ इकल हो जाए तब हम लोग य है कि कोई कोई कि किसी किसी मतले बुक में या किसी किसी कोसर में अलग अलग तरीका के मिलता है जैसे मान लेते हैं कि यह साइड इसके साथ इक्वल हो गया है ठीक है कोई कोई बात नहीं यह एंगल इसके साथ इक्वल हो गया और यह एंगल इसके साथ होनी चाहिए ठीक है तो हम ले लते हैं जैसे माले ती यहीं लते इंगल साइड एंगल यह इस तरीका से मिलता है एंगल साइड एंगल तो यह दोनों ट्रेंगल कोंगरेंस हो सकती है देखिए दोनों एंगल के कर सकते हैं तो यह कभी जोगा जब दोनों के बीच में और यह योज करेंगे और जैनेक्स्ट हमारा है एंगल एंगल साइड है मतलब दू इंगल मिलेंगे तब जयाकर सैड मिलेगा तरक नेक्स्ट हम कि मालन लेते हैं ये वाला omega इसके सांद्व हो जाएं बहुत उच्छी बात है ये वाला इसके सांद्व हो जाए और देखंड मुझे इन दोनू एंगल के बीच कर साइड ये एकोल एंगल के बीच में जो साइड उसके छोड़कर कोई दूसरा साइड मिलना चाहिए जैसे फिर से एक पर और आच्छी तरीका से समझ लेते हैं कि माल लेते हैं हमारे पास बच्चों यह एंगल है फिर यह एंगल मिला तो इसमें भी यह एंगल मिला और यह एंगल मिला लेकिन इन दोनुं एंगल को बीच वाला साइड नहीं चाहिए यह से छोड़कर कोई दोसाइड आप कई दोसाइड में से को सकती बीसरे किसे कमो अचे ऐकवर होना चाहे तो सब मृझ य सबसे जर्णा इंपोर्टेंट है वो है RHS यह कब यूज किया जाता है बहुत ज़्यादा इंपोर्डेंट है देखो यह यूज करेंगे हम लोग कब जब राइट एंगल ट्रेंगल होगी तब हम लोग यूज करेंगे जैसे मान लेती है हमारे पास दो राइट एंगल ट्रेंगल है ठीक है तो देखिए R का मतल याद रखना है कि दोनों 90 degree होनी की चाहिए, दूसरा दोनों का hypertenous भी क्या होना चाहिए, बिल्कुल सेम होना चाहिए, और साथ में दो side में से कोई एक side आपस में बराबर होनी चाहिए, यसे मान लेते हैं, यह side इसके साथ बराबर आगे, तो हम को सकते हैं यह right hand side, right hand side से यह दोनों triangle congruence हो जाएंगे, तो right hand side में कभी-कभी figure जब आती है, right angle triangle तो उसमें आरेचेस यूज नहीं हो पाता है, इसमें से कोई characterिया यूज हो जाती है, तो यह उस वक्त यह जरूरी है बच्चों, कि right triangle अगर मिल रही है, right triangle मिल रही है, तो उसमें दोनों का 90 degree तो सेम तो ह होता ही है, और hypertonus भी सेम होना चाहिए, और एक side भी सेम होना चाहिए, तब जाकर हम लोग RHS को यूज करते हैं, ठीक है, दो और characterिया होती है बच्चों, जो हम लोग यूज नहीं करते हैं, वो congruence में यूज नहीं होती है, ठीक है, वो characterिया कौन कौन सी है, एक A, S, S, A है, इस, S, A, और दूसरा है, A, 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 ये दो characterिया है, जो यूज हम लोग नहीं करते हैं, congruence में, ठीक है, अब इसके बारे में आपके लिए next वीडियो बनाएंगे, कि ये क्यूं नहीं यूज होते हैं, और ये कहां fail हो जाते हैं, ठीक है, अगर अच्छा लगा, तो आप लोग करें मेरे चनल को सब्सक्राइब करिए, थैंक यू